तो दोस्तों यहाँ पे एक वैकेंसी की डिटेल आप लोगों के लिए यहाँ पे रहेगी। ये वैकेंसी Health department के अंतर्गत यहाँ पे निकाली जा रही। ये ऑल इंडिया रिक्रूटमेंट रहने वाला है। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। इंटरव्यू के आधार पे ये वैकेंसी आपके यहाँ पे निकाली जा रही। सबसे पहले देखिए ये जो वैकेंसी आपके यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, लिखा है Jawaharlal institute of post graduate medical education and research JIPMER. तो दोस्तों Jawaharlal institute post graduate medical education research इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट दोस्तों यहाँ पे आ चुका है। इसका भर्ती का विज्ञापन का ये क्रमांक है। देखिए ये वैकेंसी जो है प्रोजेक्ट के आधार पर निकाली जा रही, ऑन कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस यानी कि संविदा के आधार पे स्वास्थ्य विभाग की ये वैकेंसी इसमें आप लोगों की यहाँ पे रहेगी। इसमें हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन सी पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो पोस्ट देख लें सबसे पहले। तो देखिए पोस्ट में लिखा है project research scientist grade two. तो दोस्तों साइंटिस्ट की पोस्ट है, इसमें एक पद आपका यहाँ पे शामिल किया गया। इसके बाद टेक्निकल सपोर्ट ग्रेड थ्री, तो यहाँ पे टेक्निकल सपोर्ट ग्रेड थ्री की पोस्ट है, तीन पद इसमें शामिल किए गए। इसके बाद लिखा है प्रोजेक्ट नर्स ग्रेड टू, तो इसमें एक पोस्ट आपकी शामिल की गई। तीन साल के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग मिलेगी, ठीक है। साइंटिस्ट के लिए ninety six thousand rupees, technical support grade three के लिए thirty six thousand six hundred rupees और नर्स की पोस्ट के लिए चौबीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे आपको इसमें आप पे दिए जाएंगे। प्रोजेक्ट के आधार पे ये वैकेंसी निकाली जा रही, तो ये प्रोजेक्ट का नाम आपको यहाँ पे बताया जा रहा। इसके बाद देखिए फंडिंग की एजेंसी, ठीक है, आईसीएमआर का ये फंडेड यहाँ पे ये प्रोजेक्ट है। इसके बाद कुछ और भी यहाँ पे बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे दी गई। आपको आपका काम भी आपको बता दिया गया, क्या वर्क एंड जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके यहाँ पे रहेंगी। तो तीनों पोस्ट की आप लोग यहाँ पे इंफॉर्मेशन को रीड कर सकते हैं कि क्या-क्या काम इसमें आपको यहाँ पे करना है। तो इसमें दोस्तों जो साइंटिस्ट की यहाँ पे जो पोस्ट है मेडिकल फील्ड में, इसमें MBBS डॉक्टर्स आवेदन करेंगे, जो एमडी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। MBBS, BVSc, BDS, साथ ही साथ एमपीएच और पीएचडी ये कैंडिडेट्स भी अप्लाई करेंगे। MBBS, BVSc, BDS और तीन वर्ष का रिसर्च का एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तमिल और इंग्लिश लैंग्वेज में, ठीक है, अच्छा अच्छा आपको गुड कम्युनिकेशन स्किल आपका रहना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस जो है आपको यहाँ पे रहना चाहिए और ड्राइव करना भी दोस्तों आपको यहाँ पे आना चाहिए। कुछ और अगर आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, वैसे डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला जा रहा। चालीस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद सेकंड नंबर पे देखिए project technical support grade three की पोस्ट है। इसमें BSc nursing candidates apply कर सकते हैं, GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी एमएलटी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और तीन वर्ष का रिसर्च का एक्सपीरियंस भी आपको चाहिए और एमपीएच है, ठीक है, मल्टी मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर है, आ, तो भी आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, तमिल और इंग्लिश लैंग्वेज की जो है नॉलेज आपको यहाँ पे होना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस और ड्राइव करना भी आपको यहाँ पे आना चाहिए।
और इसमें यदि आपके पास कोई और क्वालिफिकेशन भी है तो भी आप लोग यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वैसे ये डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला जा रहा। इसके बाद देखिए एज लिमिट आपकी एज लिमिट जो है तीस साल आपकी यहाँ पे रखी गई। लास्ट में नर्स की पोस्ट भी है, तो नर्स की पोस्ट के लिए आ, सबसे पहले आ, आप लोगों को यहाँ पे थ्री ईयर GNM, ठीक है, तो GNM का डिप्लोमा इसमें आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा है। तमिल और इंग्लिश लैंग्वेज में आपको यहाँ पे अच्छी कमांड होनी चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस और ड्राइव करना दोस्तों आपको यहाँ पे आना चाहिए। और देखिए इसमें वाली पोस्ट के लिए पौंडीचेरी यूनियन टेरिटरी का रेसिडेंट निवासी होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। और फील्ड लेवल पे, ठीक है, कम्युनिटी लेवल पे पास एक्सपीरियंस है। देखिए वैसे ये दो चीज़ें जो मैंने आपको बोली कि पौंडीचेरी का निवासी और फील्ड लेवल पे एक्सपीरियंस, ये कंपलसरी नहीं है, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी आप लोग यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं इस वाली पोस्ट के लिए, यानी कि नर्स की पोस्ट के लिए। सिंपल इसमें आपसे यहाँ पे GNM का डिप्लोमा, तमिल और इंग्लिश लैंग्वेज में अच्छी कमांड और ड्राइविंग लाइसेंस ये आपके पास यहाँ पे होना चाहिए और ड्राइव करना भी आना चाहिए। बाकी निवासी होना पौंडीचेरी का ये ज़रूरी नहीं है और एक्सपीरियंस फील्ड लेवल का होना ये भी ज़रूरी नहीं है। है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी काम चल जाएगा। तीस साल उम्र इसमें आप लोगों की रखी गई, ठीक है, तो इतने इस तक के कैंडिडेट्स इसमें आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो इसमें दोस्तों देखिए कैसे आपको अप्लाई करना है, लिखा है eligible and interested candidates may email. तो आप लोगों को दोस्तों जो आपका आवेदन है, ठीक है, जो फॉर्म अटैच है, तो देख लेते हैं क्या फॉर्म इसमें अटैच है। तो इसमें तो फॉर्म अटैच नहीं है, लेकिन वेबसाइट पर फॉर्म दिया होगा तो वहाँ से आप लोग उसको डाउनलोड कर लेना। और उसके साथ सीवी, तो एक रेज्यूमे भी आपको तैयार रखना है, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पे तैयार रखने हैं। तीनों चीज़ें यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म, आपका रेज्यूमे और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, ये आपको एक सिंगल पीडीएफ फाइल बनाकर इस ईमेल आईडी पे आपको यहाँ पे भेज देना है, ठीक है। और दोस्तों देखिए जो आपका पीडीएफ का यहाँ पे जो फाइल है, ठीक है, उसको इस तरीके से लिखना है, candidate name, post name, year application, ठीक है, जैसे कि आपका नाम, आपकी पोस्ट, ईयर, ठीक है, तो इस तरीके से आपको मेंशन करना होगा। तो ईमेल के थ्रू दोस्तों इसमें आपको अपना आवेदन करना है। और इसमें देखिए आपको बता दिया गया आपका सिलेक्शन किस आधार पे होगा, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं written test, skill test, interview, तो जो भी आगे की स्टेज है, लेकिन अभी जो है आप लोगों को अप्लाई कर देना है। तो ये वैकेंसी ऑल इंडिया लेवल पे है, आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से। अब देखिए लास्ट डेट भी देख लीजिए, इकतीस अक्टूबर 2024 शाम के साढ़े चार बजे तक का समय आपको दिया जा रहा है। तो जो ईमेल आईडी आपको दी गई है, इकतीस अगस्त शाम के साढ़े चार बजे तक आपका आवेदन पहुंच जाना चाहिए। वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। इसी तरीके से आगे की वैकेंसीज की जानकारी भी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.